Hello students, how are you? I hope you are fit and fine. Students, today in this video I will discuss rule of multiplication with variable and constant value. So students, without wasting time, let's start now. तो मल्टीप्लिकेशन में विशेष करके आपको इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा। तो आप वहाँ पे देखेंगे कि भाई वेरिएबल क्या है। वेरिएबल अगर सेम होगा तो आप उनके पावर को जोड़ देंगे और साथ में उनका जो कोएफिशिएंट होगा कोएफिशिएंट को आप मल्टीप्लाई देंगे। ये हमारा रूल ऑफ मल्टीप्लिकेशन कंप्लीट हो जाता है। बात एक और बता देता हूँ कि इसे लोग फार्मूले से सोल्व करते हैं, बट हमको फार्मूले में इस पर यूज़ नहीं करना है। मैं आपको डायरेक्ट जिस मेथड से बता रहा हूँ आपको उसी प्रकार से समझना है। छोटे से छोटा बड़ा से बड़ा क्वेश्चन इससे बहुत ईजी वे में हो जाएगा, ठीक है। पावर क्या होता है, कोएफिशिएंट क्या होता है, टर्म क्या होता है, वेरिएबल क्या होता है, इसको मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ प्रीवियस वीडियो में। वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी, वहां से आप उसको देख लीजिएगा। यहाँ से हमको दो Algebraic expression अगर आपको बोला जाए कि दो Algebraic expression आपको मल्टीप्लाई करना है, या तो आप बोलो कि दो पॉलिनोमियल्स का आपको मल्टीप्लाई करना है, आप ये बोलो कि दो टर्म का मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। समझते हैं कि दो ब्रैकेट्स का मल्टीप्लाई कैसे किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे दो ब्रैकेट दिए गए हैं, पहला ब्रैकेट में है आपको x प्लस टू और दूसरे ब्रैकेट में है y प्लस थ्री। यहाँ पे आपको ये करना रहता है, जो पहले आपको पहला टर्म होता है इस टर्म का मल्टीप्लाई पूरे ब्रैकेट के साथ में कर दिया जाता है। इसके बाद में जो सेकंड टर्म होता है इसका मल्टीप्लाई पूरे ब्रैकेट के साथ में वापस से कर दिया जाता है। देखिए कैसे लिखा जाता है, मैं आपको लिख के बता रहा हूँ। देखिए x का मल्टीप्लाई क्या करेंगे, इस x का मल्टीप्लाई आपको किया जाएगा y प्लस थ्री के साथ किया जाएगा। इसके बाद में आपको टू का मल्टीप्लाई, जो प्लस टू है इस प्लस टू का मल्टीप्लाई y प्लस थ्री के साथ कर दिया जाएगा, ठीक है। इस x का मल्टीप्लाई इसके साथ में कर दिया जाएगा और इस x का मल्टीप्लाई इसके साथ भी कर दिया जाएगा। साथ में इस टू का मल्टीप्लाई इसके साथ भी कर दिया जाएगा और इसके साथ भी कर दिया जाएगा। देखिए मल्टीप्लाई कैसे किया जाता है, यहाँ x इंटू वाई कर दिया जाएगा इसके साथ में, इसके बाद में ये प्लस है इसके साथ कर दिया जाएगा, x इंटू थ्री हो जाएगा और साथ में टू का मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा एक बार y के साथ में, फिर वापस से इस टू का मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा थ्री के साथ में, ठीक है। यहाँ प्लस है इसलिए आप प्लस कर लिया था, ठीक है, और इसके साथ में तो प्लस का साइन है ही, इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा। अब देखिए यहाँ पे x का y का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स वाई, इसका मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा थ्री एक्स हो जाएगा, और इसका करेंगे तो हो जाएगा टू वाई, और इसका करेंगे तो हो जाएगा सिक्स। देखिए अब इसको सोल्व करेंगे थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करके इसको अरेंज फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है। पहले यहाँ पे एक्स वाई दे रखा है और थ्री एक्स, फिर वाई दे रखा है, फिर सिक्स दे रखा है। पहले लिखा जाता है थ्री एक्स, पहले आता है एक्स, अगर एक्स स्क्वायर वाली टर्म होती तो पहले एक्स स्क्वायर वाली टर्म को लिखा जाता है, बट यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाली टर्म नहीं है इसलिए हम उसको सिर्फ डायरेक्ट थ्री एक्स लिख दिया, ठीक है। जो था वही लिखेंगे, थ्री एक्स है थ्री एक्स लिख लिया। इसके बाद में वाई वाली टर्म लिखेंगे टू वाई, इसके बाद यहाँ जो लिखा जाएगा यहाँ पे हो जाएगा प्लस एक्स वाई हो जाएगा, ठीक है। बचा हुआ क्या हो जाएगा सिक्स, ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर, ठीक है। अरेंज फॉर्म में इसको बोलेंगे x plus two y plus x y plus six, इसका ये अरेंज फॉर्म हो जाएगा। इसका आंसर ये भी लिख सकते हो आप और इसका आंसर आप ये भी लिख सकते हो, ये भी लिखा है पर इसको अरेंज करके हमने लिखा है तो कितना हो जाएगा three x plus two y plus x y plus six, ये इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा कि इस क्वेश्चन का आंसर ये कैसे आया है। हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। क्वेश्चन नंबर सेकंड दिया गया है x प्लस वाई, ये ब्रैकेट है, और फिर y प्लस एक्स, इन दोनों का हमें मल्टीप्लाई करना है। फर्स्ट ब्रैकेट का सेकंड ब्रैकेट में मल्टीप्लाई कैसे किया जाता है ये मैं आपको समझा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे हमें क्या करना रहता है, पहले x का मल्टीप्लाई किसमें किया जाएगा, इसके ब्रैकेट के साथ, यानी कि y प्लस एक्स के साथ किया जाता है। इसके बाद में जो सेकंड वाला टर्म होता है उसका मल्टीप्लाई पूरे ब्रैकेट के साथ किया जाता है, यानी कि y प्लस एक्स के साथ किया जाएगा। अब इसके बाद में इसका मल्टीप्लाई इसके साथ किया जाता है, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ भी कर दिया जाएगा, यानी कि x इंटू वाई भी किया जाएगा और x का मल्टीप्लाई x के साथ भी कर दिया जाएगा। इसके बाद में देखिए क्या लिखा जाएगा, अब यहाँ पे इसका मल्टीप्लाई इसके साथ कर दिया जाएगा, यानी कि y इंटू वाई कर दिया जाएगा। इसके बाद में y इंटू एक्स कर दिया जाएगा, प्लस y इंटू एक्स भी कर दिया जाएगा। अब देखिए इसके बाद में क्या हो जाएगा, x और y का मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स वाई हो जाएगा, और हमें पता है सेम वेरिएबल सेम पावर में पावर को ऐड कर दिया जाता है, कोएफिशिएंट को मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। यहाँ पे कोएफिशिएंट वन है, यहाँ पे कोएफिशिएंट वन है, वन वन का मल्टीप्लाई होगा तो वन होगा, और एक्स के का मल्टीप्लाई होकर कितना हो जाएगा, एक्स पावर टू हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे वेरिएबल सेम होने के कारण यहाँ पे क्या हो जाएगा, y की पावर टू हो जाएगा। अब इसी प्रकार से इसका मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, y x हो जाएगा। अब देखिए इसमें थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो रहा है तो इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। जैसे कि हमें ये पता है कि यहाँ पे एक्स वाई है और ये एक्स वाई है, ठीक है, ये दोनों टर्म सेम है तो इनको हम ऐड कर सकते हैं। तो इसीलिए प्रकार से ये हो जाएगा, x का पहले इसको अरेंज कर लेते हैं, अरेंज करके लिखेंगे तो पहले एक्स स्क्वायर आता है तो एक्स स्क्वायर लिखेंगे, फिर वाई स्क्वायर आता है फिर वाई स्क्वायर लिखा जाएगा। इसके बाद में एक्स वाई आता है तो एक्स वाई लिखा जाएगा। यहाँ पे एक्स वाई है और यहाँ पे एक्स वाई है, दोनों को जोड़ दिया जाएगा, कितना हो जाएगा, टू एक्स वाई हो जाएगा। ठीक है, आई होप दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा कि इस क्वेश्चन का आंसर कैसे आ जाएगा। क्वेश्चन को मैं आपको सेकंड तरीके से सोल्व करके बता रहा हूँ, जिसको बोलते हैं आइडेंटिटी यूज करके क्वेश्चन को सोल्व करना। देखिए यहाँ पे दिया गया है एक्स प्लस वाई, ठीक है, एक्स प्लस वाई, और आप यहाँ पे लिखा है वाई प्लस एक्स, इसको मैं टर्म को आगे पीछे लिख सकता हूँ। ठीक है, इसमें कोई चेंजेस नहीं होता है। ठीक है, सिर्फ ये एक्स का प्लस का है तो भाई इसके साथ में प्लस ही किया, और ये वाई का प्लस का है तो वाई का भी प्लस ही लिख दिया, बस इसको टर्म को हम आगे पीछे लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया एक्स प्लस वाई और ये भी एक्स प्लस वाई इसको लिख दिया। अगर दो बार लिखा रहता है तो हमको पता है अगर सेम वेरिएबल है, ठीक है, तो उसके पावर को हमने ऐड करना है। ठीक है, तो ये पहले अगर मैं मान लेता हूँ कि ये सेम वेरिएबल है, ये भी सेम वेरिएबल है, मल्टीप्लाई में पावर को ऐड कर दिया जाता है। ठीक है, तो मल्टीप्लाई में पावर को ऐड कर दिया जाता है, यानी कि एक्स प्लस वाई इसकी पावर वन थी, इसकी पावर वन थी, कितना हो जाएगा टू, तो इसके क्या हो जाएगा एक्स प्लस वाई की पावर टू, यानी कि इसको एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर भी बोलते हैं। वी नो दैट, हम जानते हैं भाई, क्या जानते हैं, हम ये जानते हैं अगर हमें लिखा हो ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिखा हो तो इसको हम क्या लिखते हैं, ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B, ये हमारी क्या होती है, ये आइडेंटिटी होती है। ठीक है, तो ये आइडेंटिटी के कारण, ये आइडेंटिटी क्या होती है कभी हम इसको सेपरेट वीडियो में डिस्कस करेंगे, बट यहाँ पे मैं आपको एक क्वेश्चन सोल्व करके बता रहा हूँ। या आप कभी कभी Algebraic expression में आइडेंटिटी लगा के क्वेश्चन को सोल्व करते हैं, कभी आप डायरेक्ट भी सोल्व करते हैं, कभी कभी आप फार्मूला लगा के क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। जैसे कि रूल ऑफ मल्टीप्लिकेशन मैंने आपको समझा रहा हूँ, तो रूल ऑफ मल्टीप्लिकेशन में भी हमें फार्मूले कौन कौन से यूज होते हैं। यहाँ पे एक होता है कि ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन हो, अगर बेस सेम होता है ठीक है, बेस सेम होने के कारण हम पावर को ऐड कर दिया जाता है, तो क्या लिखते हैं, ए की पावर एम प्लस एन, ठीक है। अगर ऐसा कहीं लिखा होता है इसका फार्मूला ये होता है, ठीक है। लोग फार्मूले यूज़ करके क्वेश्चन को सोल्व करते हैं, बट हम इस तरीके से करते हैं। अगर याद कर लिया तो कोई बात नहीं है, अगर याद हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो इसको समझ लीजिएगा आप। सीधा सिंपल सा है कि सेम वेरिएबल होने पर पावर को ऐड कर दिया जाता है और कोएफिशिएंट को मल्टीप्लाई कर दिया जाता है, ठीक है। आप चाहे तो इस फार्मूले से भी क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं, हम इसको अप्लाई नहीं करते हैं, ठीक है। हम इतना समझते हैं अगर वेरिएबल सेम होगा मल्टीप्लाई में पावर को ऐड कर दिया जाता है, बस सिंपल सा है, और कोएफिशिएंट को मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। हमें पता है कि भाई ए प्लस बी का होल स्क्वायर, अगर होल स्क्वायर वाला आइडेंटिटी क्या होता है, ये आइडेंटिटी होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर का। तो यहाँ पे हमारा ए ए की वैल्यू क्या है, यहाँ पे हमारा जो ए की वैल्यू है वो एक्स है और बी की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू वाई है। इसी प्रकार से जब हमको ए प्लस बी का होल स्क्वायर यानी कि अब ए और बी की वैल्यू यहाँ रखते चले जाएंगे, ठीक है। देखिए ए की वैल्यू रखेंगे कितना हो जाएगा एक्स और बी की वैल्यू रखेंगे कितना वाई, इसका होल स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा ए का स्क्वायर यानी कि मतलब एक्स का स्क्वायर हो जाएगा प्लस बी का स्क्वायर यानी कि वाई का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। बी की वैल्यू क्या है वाई है। इसी प्रकार से टू ए की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू हमारी एक्स है और बी की वैल्यू कितनी है वाई है। इसी प्रकार से इस क्वेश्चन को हमने सिंप्लीफाई किया तो कितना हो जाएगा x square plus y square plus two x y, ठीक है। ये इसका फाइनल आंसर हो गया। देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर दो तरीके से हमने सोल्व करके बताया, दोनों का आंसर सेम है। इसको आइडेंटिटी से यूज करके बताया है और इसको हम डायरेक्ट मल्टीप्लाई किया, ठीक है। दो ब्रैकेट्स का मल्टीप्लाई कैसे किया जाता है इसको मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया है, और आइडेंटिटी का यूज करके क्वेश्चन को कैसे सोल्व किया जाता है यहाँ पे मैंने आपको ये बता दिया, ठीक है। ये विशेष प्रकार की कुछ आइडेंटिटीज होती हैं, स्क्वायर में भी होती है, क्यूब में भी होती हैं। जब आइडेंटिटी वाला वीडियो बनाएंगे तो उसमें आपको ये सारा एक्सप्लेन कर दिया जाएगा कि भाई आइडेंटिटी क्या होता है, उसको अप्लाई कैसे किया जाता है, ठीक है। ये सारे बता देंगे उसमें, बट यहाँ पे हमको समझना था कि भाई दो ब्रैकेट्स का मल्टीप्लाई कैसे किया जाता है। दो ब्रैकेट्स का मल्टीप्लाई आप आइडेंटिटी लगा के भी कर सकते हैं या आप उन दोनों का मल्टीप्लाई डायरेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दो ब्रैकेट भी हो सकते हैं, मोर देन टू ब्रैकेट्स भी हो सकते हैं, ठीक है। आप चाहे तो मल्टीप्लाई करना है तो आप इस रूल से कर सकते हैं, भाई सेम वेरिएबल होने पर पावर को ऐड कर दिया जाता है, कोएफिशिएंट को मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। आप ऐसे कर लो या तो आप डायरेक्ट कर लो कि फार्मूले से अगर ए की पावर m into ए की पावर एन यानी कि बेस सेम होता है तो पावर को ऐड कर दिया जाता है, ऐसा भी आप सीख सकते हो, ठीक है। ये दोनों रूल होते हैं, आप दोनों रूल में से किसी को भी समझ सकते हैं, बट मैं यही प्रिपेयर करता हूँ, यही बताता हूँ, यही समझाता हूँ और ये समझते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ईजी है, ये हर जगह अप्लाईमेंट हो जाता है, इसको आपको याद रखना पड़ता है बार बार कि ये फार्मूला आपको याद वहाँ पे लिखना पड़ता है, पर हमको पता है भाई सेम वेरिएबल होने पर पावर को ऐड कर दिया जाता है, कोएफिशिएंट को मल्टीप्लाई कर दिया जाता है, सिंपल सा है। एक दो बार पढ़ेंगे तो ये याद हो जाती चीज़ें और ये आसानी से हम इसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये सारा एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। दोस्तों इसी के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो कि होने वाला है रूल ऑफ डिवीजन। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।